Lactate threshold क्या है? aerobic performance के साथ इसका संबंध क्या है? एक आम व्यक्ति और एक एथलेट में lactate threshold कितना पाया जाता है? हाय, मैं फिजिकल एजुकेशन में असिस्टेंट प्रोफेसर Kausik Chakraborty हूँ और इस वीडियो में हम lactate threshold से जुड़े हुए इन विषयों पर बात करेंगे। जब हम इंक्रीमेंटल एक्सरसाइज कर रहे होते हैं, जहाँ पे उस एक्सरसाइज का इंटेंसिटी हम ग्रेजुअली बढ़ा रहे होते हैं, ब्लड में लैक्टेट का लेवल भी स्लोली लो रेट से और एक्सरसाइज इंटेंसिटी के साथ प्रोपोर्शनेटली बढ़ रहा होता है। लेकिन वो एक्सरसाइज एक सर्टेन इंटेंसिटी पे पहुंचने के बाद ब्लड में लैक्टेट का लेवल सडनली हाई रेट से डिसप्रोपोर्शनेटली बढ़ने लगती है। जिस एक्सरसाइज इंटेंसिटी पे ब्लड लैक्टेट डिसप्रोपोर्शनेटली बढ़ने लगती है, वो ही lactate threshold है। Lactate threshold वो पॉइंट है जब शरीर में ऑक्सीजन की ज़रूरत ऑक्सीजन डिलीवरी से अधिक हो जाती है। इसलिए उस पॉइंट पे सफिशिएंट ऑक्सीजन ना मिलने के कारण हमारे शरीर एनर्जी रिलीज के लिए एरोबिक से एनारोबिक एनर्जी सिस्टम पे स्विच करता है। इसलिए lactate threshold को anaerobic threshold भी कहा जाता है। हायर lactate threshold बेहतर aerobic performance में मदद देती है। इसका कारण यह है कि हायर lactate threshold वाला व्यक्ति इतना सक्षम हो जाते हैं कि हायर इंटेंसिटी एक्सरसाइज में भी वे एनारोबिक एनर्जी सिस्टम्स को अवॉइड करते हुए और एरोबिक एनर्जी सिस्टम को इस्तेमाल करते हुए एनर्जी रिलीज कर पाते हैं। इससे उनके एक्सरसाइजिंग मसल्स और ब्लड में लैक्टेट बहुत जल्दी जमा हो नहीं पाता और वो लैक्टेट से होने वाली थकान को बहुत देर तक टालते हुए अपना वर्कआउट जारी रख पाते हैं। एक्सरसाइज इंटेंसिटी से lactate threshold को बताया जाता है, मतलब किस इंटेंसिटी पे lactate threshold को देखा गया है। और एक्सरसाइज इंटेंसिटी अक्सर vo2 max के परसेंटेज में मापा जाता है। इस तरह lactate threshold को भी vo2 max के परसेंटेज में व्यक्त किया जाता है। एक untrained व्यक्ति में lactate threshold आमतौर पर 50 से 60% vo2 max के बीच में पाया जाता है। प्रॉपर ट्रेनिंग से lactate threshold को काफ़ी इंप्रूव किया जा सकता है। एलिट एंड्योरेंस एथलीट्स में lactate threshold 70 से 80% vo2 max के बीच पाया जाता है। अंत में हम बोल सकते हैं कि बेहतर एंड्योरेंस परफॉर्मेंस के लिए हायर lactate threshold बहुत ज़रूरी है। हायर lactate threshold से एरोबिक इवेंट्स में सक्सेस आसान हो जाती है। क्या आपने पहले कभी सोचा कि एरोबिक इवेंट्स में सक्सेस के लिए lactate threshold पर भी काम करना चाहिए? अगर हाँ, तो आपने इस थ्रेशोल्ड को इंप्रूव करने के लिए किस तरह से प्रिपरेशन ली है, मुझे कमेंट्स में बताइए, मैं जानना चाहूँगा। यह टॉपिक संबंधित जैसे vo2 max, aerobic और एनारोबिक एनर्जी सिस्टम्स आदि टॉपिक्स पर मेरे और भी कुछ वीडियोस हैं। स्क्रीन पे दिए हुए कार्ड्स पे या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक्स पे क्लिक करके आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। आज के लिए इतना ही। Have a nice time.